हेलो दोस्तों, आज के इस video में आपको बताने वाला हूं कि how to use Instagram, Instagram kaise use करें, इंस्टाग्राम को कैसे चलाते हैं, उसको बारे में आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। क्योंकि आपको तो पता ही आजकल 2023 चल रहा है और 2023 में सोशल मीडिया क्रेज कितना बढ़ चुका है। ज़्यादातर देखो तो हर कोई लोग इंस्टाग्राम को यूज करते हैं और इंस्टाग्राम पर रील्स स्टार बन के घूम रहे हैं, इंस्टाग्राम पर रील्स बनाते हैं और इंस्टाग्राम पर रील्स अपलोड करते हैं। और इंस्टाग्राम के बारे में जाना क्या क्या चर्चाएं आपने सुनी होंगी। इंस्टाग्राम सोशल मीडिया का एक पावरफुल एप्लीकेशन है जिस पर लोग अपनी रील्स बनाते हैं और उस पर डालते हैं। तो दोस्तों आप भी सोचते होंगे कि इंस्टाग्राम क्या है, कैसे यूज करेंगे, कैसे अकाउंट बनाएंगे, कैसे रील्स बनाएंगे, कैसे रील्स डालेंगे, कैसे फोटोज डालेंगे, वीडियोस डालेंगे, कैसे स्टोरी लगाएंगे, यानी इंस्टाग्राम से रिलेटेड आपके जितने सारे डाउट्स हैं उसका पूरा कंप्लीट प्रोसेस आज के इस video में आपको लाइव करके दिखाने वाला हूँ इंस्टाग्राम आप कैसे यूज करेंगे। और अगर आप इस वीडियो को एक बार पूरा कंप्लीट देख लोगे तो इंस्टाग्राम चलाना आसानी से सीख जाओगे। आपको एकदम शॉर्टकट तरीके से आपको सिखाने वाला हूँ और सिंपल भी आसान तरीके से आपको समझाऊंगा कि आप इंस्टाग्राम से क्या क्या कर सकते हैं, उसको कैसे आप यूज कर सकते हैं, उसका पूरा कंप्लीट प्रोसेस आज के इस video में आपको लाइव करके दिखाने वाला हूं, ठीक है। तो यदि आप इंस्टाग्राम सीखना चाहते हैं, इंस्टाग्राम यूज करना नहीं जानते हैं, तो यार इस वीडियो को पूरा एक बार कंप्लीट जरूर देखना। इसमें मैं आपको बेसिक से लेकर एडवांस तक सारी चीजें बताने वाला हूँ कि इंस्टाग्राम पर आप अपना अकाउंट क्रिएट करने से लेकर रील्स अपलोडिंग तक जो बीच में क्या प्रोसेस होगा, फॉलोवर्स क्या होते हैं, फॉलोइंग्स क्या होती हैं, यानी इंस्टाग्राम पर जितने सारे फीचर्स होते हैं और जिनको लोग यूज करते हैं उनके बारे में आपको बारीकी से समझाने वाला हूं। अगर आप इस वीडियो को एक बार देख लोगे तो आप इंस्टाग्राम के गुरु बन जाओगे, गुरु, इस बात की गारंटी है, समझ रहे हो। तो वीडियो को पूरा एक बार कंप्लीट जरूर देखना और अगर वीडियो अच्छा लग जाए तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप इंस्टाग्राम यूज करना सीख जाए तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। इस पर आपको ऐसी आपको नॉलेजेबल वीडियोस मिलती रहेंगी, ठीक है। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इंस्टाग्राम यूज करना नहीं जानते हैं तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना, क्योंकि अभी आप नई नई हो। अगर आप वीडियो को आगे बढ़ा के देखोगे या फिर स्किप करके देखोगे तो घंटा आप इंस्टाग्राम चलाना नहीं सीख पाओगे, क्योंकि अगर आप एक भी पार्ट मिस कर दोगे तो इंस्टाग्राम चलाना नहीं सीख पाओगे, समझ रहे हो। इस वजह से यार वीडियो को ध्यान से देखना और ध्यान से समझना। मैं इसमें आपको छोटी से छोटी जानकारी देने वाला हूँ और साथ ही मैं आपको मोबाइल के स्क्रीन पर लाइव करके दिखाऊंगा इंस्टाग्राम कैसे आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो को ध्यान से देखना और ध्यान से समझना, ठीक है। तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, जो कि आपको प्ले स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपना इंस्टाग्राम एप्लीकेशन अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। और डाउनलोड करने के बाद सिंपल भी आप इसको ओपन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो आपके सामने ये इंटरफेस दिखाई देगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है। और इसमें आपके सामने यहाँ पे ये इंटरफेस दिखाई देता है। इसका क्या मतलब होता है, मेरी बात को गौर से समझना, ठीक है। इसका मतलब है देखो यूजर नेम और पासवर्ड। यदि आपका पहले से इंस्टाग्राम में कोई अकाउंट बन चुका है, यानी आपने पहले भी इंस्टाग्राम को यूज किया है तो आपने उसमें अकाउंट बनाया होगा, ठीक है। तो अगर आपने पहले यूज किया है तो उसका आपको यहाँ पे यूजर नेम डालना और यहाँ पर उसको पासवर्ड डालना है। उसके बाद आप उस आप लॉगिन कर सकते हैं, यानी आप अपने पुराने इंस्टाग्राम अकाउंट को फिर से ओपन कर सकते हैं, ठीक है। पर मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया, मुझे नया अकाउंट बनाना है। नया अकाउंट बनाना है जब हमें इंस्टाग्राम यूज करना है उसके लिए हमें नया अकाउंट बनाना पड़ेगा। कैसे बनाएंगे, आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है क्रिएट न्यू अकाउंट का, सिंपल में आपको इस पर क्लिक कर देना क्रिएट न्यू अकाउंट पे, ठीक है। अब आपके सामने ये इंटरफेस दिखाई देगा, व्हाट्स योर फोन नंबर, यानी आप जो अपना इंस्टाग्राम अकाउंट बना रहे हैं उसमें आपको एक फ़ोन नंबर देना होगा, या फिर अगर आप फ़ोन नंबर नहीं देना चाहें तो आप ईमेल आईडी भी दे सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर लिखा हुआ रहा है साइन अप विद ईमेल, यानी आपको एक चीज़ देनी होगी दोनों में से, चाहे आप मोबाइल नंबर दे दो या फिर अपनी ईमेल आईडी दे दो, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, मैं तो यहाँ पर ईमेल आईडी दूंगा। तो सिंपल में आपको इस पर क्लिक करना है साइन अप विद ईमेल पे, ठीक। आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपके सामने लिख के आएगा व्हाट्स योर ईमेल, यानी आपको यहाँ पर अपनी एक ईमेल आईडी डालनी है और ईमेल आईडी डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डाल देता हूँ, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अपनी एक ईमेल आईडी डाल दी और ईमेल आईडी डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, गौर से समझना मेरी बात को, अब आपके सामने ये इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आप नया अकाउंट बना रहे हैं तो सिंपल आपको क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक करना है, क्रिएट न्यू अकाउंट, यानी अब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर ये आपसे पूछेगा व्हाट्स योर नेम, यानी यहाँ पर आपको अपना फुल नेम डालना होगा जो आप अपने इंस्टाग्राम में रखना चाहते हैं, ठीक है। तो आप मैं यहाँ पर अपना फुल नेम डाल देता हूँ, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अपना फुल नेम डाल दिया अमन कुमार। मैं अमन कुमार के नाम से अपना इंस्टाग्राम अकाउंट बनाना चाहता हूँ, ठीक है, इसलिए मैंने डाल दिया। उसके बाद आप सिंपल में नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे, देखो मेरी बात को यहाँ पर ध्यान से समझना है। अब जो मेन पॉइंट आता है, सबसे बड़ा मेन पॉइंट यही है, क्रिएट ए पासवर्ड। अगर आप यहीं पर गलतियां कर दोगे तो हर लोग कोई यहीं पर गलतियां करता है, तो वो आपको नहीं करनी है। मेन पॉइंट आपका यही है। इसका क्या वजह है, सबसे पहले आपको यहाँ पर एक अपना स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना होगा। इससे क्या होता है कि अगर आपका इंस्टाग्राम अकाउंट अगर आप किसी दूसरे मोबाइल में ओपन करेंगे अपनी यही वाली आईडी, तो उसके लिए आपको यही पासवर्ड डालना पड़ेगा जो अभी आप यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं। क्योंकि अगर आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड क्रिएट स्ट्रॉन्ग पासवर्ड डालना और इसी की मदद से आप अपना इंस्टाग्राम अकाउंट किसी भी मोबाइल में दोबारा से ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए ये मोबाइल भी रिस्टार्ट हो जाता है तो इसमें आप फिर से ये पासवर्ड की मदद से दोबारा अपना अकाउंट खोल सकते हैं, ठीक है। पासवर्ड आपको कैसा डालना है मैं अभी आपको एग्जाम्पल डाल के दिखा देता हूँ, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पासवर्ड डाल दिया और पासवर्ड आपको ऐसे डालना है। आपको देखो पहली बात तो आपका पासवर्ड छः अक्षर से ज़्यादा होना चाहिए, छः अक्षर से आपका पासवर्ड ना ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद देखिए आपके पासवर्ड में लेटर भी होनी चाहिए और अंक भी होनी चाहिए, यानी वन टू थ्री भी होनी चाहिए और इंग्लिश में ऐसे भी कुछ होना चाहिए और एट द रेट वगैरह भी होनी चाहिए। ऐसा आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना है, ये मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है, ठीक है। पासवर्ड डालने के बाद आपको सिंपल भी आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना। ध्यान से समझना मेरी बात को, गलतियां करोगे तो कुछ नहीं समझ पाओ। अब देखो आपके सामने ये इंटरफेस दिखाई देगा, इसका क्या मतलब होता है पता है? अगर आप इसको सेव कर देंगे तो अगर आपके इस मोबाइल में से अगर आपका इंस्टाग्राम अकाउंट लॉग आउट हो जाता है गलती से, फिर से अगर आप लॉग इन करेंगे तो आपको ये डिटेल्स नहीं डालनी पड़ेंगी, ऑटोमेटिक हो जाएगा। उसके लिए आपको सेव कर सकते हैं या फिर नोट नाउ कर सकते हैं। तो मैं अभी नोट नाउ कर देता हूँ, ठीक है। मैंने आपको बता दिया, उस हिसाब से आप कर सकते हैं, ठीक है।
अब आता है व्हाट्स योर बर्थ बर्थडे, यानी आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपको यहाँ पर अपना बर्थडे डालना होगा। आपको इंस्टाग्राम में जरूरी नहीं है कि आप ओरिजिनल डालें, अगर आपको लोकल भी डाल सकते हैं, गलत भी डाल सकते हैं, कोई भी यानी रिकमेंड नहीं है कि आप ओरिजिनल ही डालें, ठीक है। अपने हिसाब से कुछ भी डाल सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, जैसे आपको डालनी है तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक कैलेंडर ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब आपको इसमें से सेलेक्ट करनी है, अब आप कोई सी भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं महीना यही रहने देता हूँ, डेट भी यही, मैं ईयर को चेंज कर देता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर ईयर चेंज कर दिया दो हज़ार पाँच, देखो मैंने कर दिया तेरह अप्रैल दो हज़ार पाँच, तेरह सही नहीं लग रहा, अप्रैल को चेंज कर देता हूँ, बारह कर देता हूँ, ठीक है। बारह अप्रैल दो हज़ार पाँच, इतना करने के बाद आप सेट पर क्लिक कर देंगे तो ये आपकी डेट ऑफ बर्थ सेट हो जाएगी। और यहाँ पर देख, देख सकते हैं यहाँ पर लिख के आने लगा है अठारह ईयर ओल्ड, यानी आप अठारह साल के हो चुके हैं, ठीक है। अपने हिसाब से आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे, उसके बाद सिंपल में आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। ध्यान से समझना मेरी बात को, इंस्टाग्राम अगर आप यूज करेंगे तो आपको ये सारी स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा, तभी आप अपना इंस्टाग्राम अकाउंट भी बना पाएंगे, यूज करना भी सीख पाएंगे, ठीक है। ध्यान से समझना। अब देखो आपके सामने ये ऑप्शन आया था क्रिएट ए यूजर नेम। अब ये क्या होता है, ध्यान से समझना मेरी बात को। देखो क्रिएट ए यूजर नेम यानी आपको अपना एक यहाँ पर यूजर नेम डालना होगा। अब आप पूछ रहे होंगे नाम क्या, यूजर नेम क्या होता है, तो देखो मेरी बात को यहाँ पर गौर से समझना। यूजर नेम आपका वो होता है जो आपका एक नाम अलग से आप अपने आईडी के कुछ नाम रख सकते हैं। आपका जो मेन नाम वो तो आपके नीचे आएगा, अब आप कुछ यूजर नेम रख सकते हैं। यूजर नेम जैसे बोले तो आपने देखा होगा कोई जैसे किसी का यूजर नेम होता है पंडित भक्त या महाकाल भक्त, ठीक है। यानी यूजर नेम में आप कुछ भी डाल सकते हैं, कुछ भी, समझ रहे हो, पंडित गर्ल, पंडित बॉय या पाठक बॉय, आप कुछ भी डाल सकते हैं यूजर नेम में, कोई फर्क नहीं पड़ता। और अगर आप चाहें से आप जब चाहें तब आप चेंज कर सकते हैं आसानी से, इसके लिए आपको कोई भी दिक्कत नहीं है, जब चाहें आप तब इसे चेंज कर सकती हैं। यूजर नेम कैसे रखना चाहते हैं, जैसे देखो अभी मेरा यूजर नेम है अनुपम पाठक फिफ्टी टू, ठीक है, इसको मुझे चेंज करना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करें आप जो डालना है, जैसे मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, देखो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ महाकाल, ठीक है, मैंने यहाँ पर महाकाल डाल दिया, ठीक है। अब देखो गौर से समझना मेरी बात को, सारे लोग यहीं पर गलतियां करते हैं। जैसे कि मैंने महाकाल डाला है तो महाकाल के नाम से यूजर नेम अवेलेबल नहीं है, यूजर नेम अवेलेबल नहीं है, ठीक है। अगर अवेलेबल होगा तो यहाँ पर सही का टिक लग जाएगा, सही का। अब जैसे महाकाल डालने के अगर आप अब इसको थोड़ा चेंज करेंगे, ठीक है, मैंने महाकाल के बाद मैं डाल देता हूँ फिफ्टी फिफ्टी, मैं इतना डाल दिया महाकाल फिफ्टी फिफ्टी। तो देखो गौर से समझना मेरी बात को, मैंने यहाँ पर डाल दिया महाकाल फिफ्टी फिफ्टी, ठीक है, यानी महाकाल पचपन। अब देखो इस नाम से तीन यूजर नेम अवेलेबल हैं, तीन यूजर नेम, एक दो तीन। अब आप इसमें से जो भी रखना चाहते हैं उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे अपने हिसाब से, ठीक है। आपको यहाँ पे यही स्टेप्स को फॉलो करना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ध्यान से समझ, देखो जो आप रखना चाहते हैं उसको आप, जैसे मैं आप फर्स्ट वाला सेलेक्ट कर देता हूँ, मैंने ये सेलेक्ट कर दिया। अब देखो जैसा कि आप देख सकते हैं यूजर नेम यहाँ पे कंफर्म हो चुका है। उसके बाद सिंपल आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पर क्लिक कर दें, आपका यूजर नेम कंफर्म हो गया। अगर आप किसी को ये आईडी बताएंगे इंस्टाग्राम की तो आपको यूजर नेम बताना पड़ेगा जो कि अभी हमने सेलेक्ट किया है, ठीक है।
अब ये इंस्टाग्राम में कुछ टर्म एंड पॉलिसीज हैं, तो इनको आपको रीड कर लेना है अगर आप करना चाहें तो। उसके बाद सिंपल में आपको I agree पे क्लिक कर देना है, I agree, बस आपको इतना कर देना है, ठीक है। ध्यान से समझना मेरी बात को, मैं आपको अच्छी तरीके से समझा रहा हूँ कि इंस्टाग्राम अकाउंट आप क्रिएट कैसे करेंगे, वीडियोस कैसे डालेंगे, रील्स कैसे डालेंगे, फोटोज़ कैसे अपलोड करेंगे, कैसे यूज करेंगे, मैं आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा, ध्यान से समझना, ठीक है। अब आपको क्या करना है, देखो जो आपके सामने एक मेन पॉइंट आता है ऐड ए प्रोफाइल पिक्चर, यानी ये प्रोफाइल पिक्चर आपको ध्यान से लगानी है। अब आप कहोगे कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, तो देखो इसलिए कह रहा हूँ, अगर आपकी आईडी कोई भी देखेगा इंस्टाग्राम पर, इंस्टाग्राम पर आपकी आईडी कोई भी देख सकता है, चाहे कोई भी, घर के, मोहल्ले के, गाँव के, रिश्तेदार, यानी कोई भी देख सकता है, पब्लिक कोई भी, ठीक है। अब मेरी बात को गौर से समझना, यहाँ पर आप जो प्रोफाइल पिक्चर लगाएंगे वो वही आपकी आईडी पर शो होगी, इसलिए आप प्रोफाइल पिक्चर अच्छा लगाएं, देखने में आपकी आईडी अच्छी लगे, समझ रही हो। इस वजह से आप प्रोफाइल पिक्चर लगाने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ऐड पिक्चर्स पे, ठीक है, ऐड पिक्चर्स पर क्लिक करें। अब देखो आपके सामने दोनों ऑप्शंस आ जाएंगे। अगर जैसे आप तुरंत की तुरंत कैमरा से खींच के लगाना चाहते हो, आपको कैमरा से खींचना है प्रोफाइल फोटो, तो आप इसको सेलेक्ट करेंगे टेक फोटो को। अगर आप गैलरी में से लगाना चाहती हैं तो आप फर्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, गैलरी आपकी ओपन हो जाएगी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो आपकी गैलरी में फोटो रखा हुआ है उसको आपको सिंपल यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे स्क्रॉल कर लेता हूँ, मैं यहाँ पर एक फोटो सेलेक्ट कर देता हूँ। जैसे कि मेरे पास ये इमोजी का फोटो है, ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास ये इमोजी है, मुझे यही लगाना है, ठीक है। अगर अगर आप चाहें, जैसे आपका फोटो आपको क्रॉप करना है, क्रॉप करना है तो सिंपल आप एडिट पर क्लिक करके उसको क्रॉप भी कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ध्यान से समझना मेरी बात को। अब आपके सामने यहाँ पे ये ऑप्शन आया था, ये वाला। अब आप इसका क्या मतलब है गौर से समझना, जैसे कि जो आपने यहाँ पर डीपी लगाया प्रोफाइल पिक्चर, इसको आपके अकाउंट पर पोस्ट कर दिया जाए या नहीं कर दिया जाए, तो मैं चाहता हूँ कर दिया जाए तो इसको टिक कर देंगे, यानी ऑन कर देंगे। उसके बाद सिंपल आपको यहाँ पर डन पे क्लिक कर देना, डन पे। जैसे आप डन पर क्लिक कर देंगे तो आपका प्रोफाइल पिक्चर ऐड हो जाएगा और जो कोई भी आपकी इंस्टाग्राम आईडी देखेगा या फिर सर्च करेगा तो उसके सामने यही वाला प्रोफाइल पिक्चर जाएगा जो कि अभी आपने लगाया है, ठीक है। अब देखो आपका यहाँ पे ये welcome, यहाँ पे आगे लगा देखिए welcome to your Instagram account. अब देखो ये आएगा आपके सामने एक मेन पॉइंट, ये क्या होता है ध्यान से समझना मेरी बात को, ये वाला मेन पॉइंट आता है। अब आप समझ रहे हो, मैं आपको सारी चीज़ें समझा देता हूँ। इसका मतलब होता है देखो फाइंड फेसबुक फ्रेंड, यानी आपका जो फेसबुक अकाउंट है उस पर जो आपके फ्रेंड्स हैं, जैसे मेरे फेसबुक पर पाँच हज़ार फ्रेंड्स हैं, ठीक है, उनमें से कौन कौन आपके इंस्टाग्राम यूज कर रहे हैं, जैसे मेरे पाँच हज़ार फ्रेंड्स हैं, आपके फेसबुक पर कुछ ना कुछ होंगे, उनमें से जो आपके जान पहचान के लोग इंस्टाग्राम यूज कर रहे हैं, अगर आप उनको ढूंढना चाहते हैं इंस्टाग्राम पर तो आप फाइंड फ्रेंड पर सेलेक्ट करेंगे या फिर इसको स्किप कर देंगे। मैं नहीं ढूंढना चाहता भाई, जान पहचान के मुझे पसंद नहीं है तो मैं स्किप कर देता हूँ, ठीक है। फिर से आप स्किप कर देंगे तो ये स्टेप आपकी स्किप हो जाएगी, ये आपका कैलेंडर ओपन हो जाएगा, इसको भी आप स्किप कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो मेन पॉइंट समझना, अब ये आएगा ये पीपल्स, यानी अब ये क्या होता है, अभी आपके सामने ऑप्शन आ रहा है फॉलो करने के लिए, इन लोगों को आप फॉलो कर सकते हैं। अब आप सोच रहे हो ये क्या होता है, तो देखो मेरी बात को ध्यान से समझना। फॉलो का मतलब होता है जैसे जिन लोगों की आप फोटोज वीडियोस देखना पसंद करते हैं इंस्टाग्राम पर, उनको आपको फॉलो करना पड़ेगा। जैसे कि मैं इनको देखो मैं इनको फॉलो कर लेता हूँ, मैं जितने लोगों को फॉलो कर लूँगा वो अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर जो कुछ भी पोस्ट करेंगे तो वो सारे उनके नोटिफिकेशन मेरे पास आया करेंगे, यानी मेरे होम पेज पर उनके फोटोज़ वीडियोस मुझको शो होंगे। मैं इतने फॉलो कर लिया, आप अपने हिसाब से कर सकती हैं। फॉलोइंग क्या होती है ये भी मैं अभी आपको समझाऊंगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पे इस वाले पे टिक कर देना, सही वाले पे, नेक्स्ट वाले पे जैसे टिक कर देंगे। अब देखो मेरी बात को गौर से समझना, आपका इंस्टाग्राम अकाउंट ओपन हो चुका है, यानी आपका इंस्टाग्राम अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अब बात आती है यूज करने की, यूज कैसे करें, गौर से समझना मेरी बात को। सबसे पहले आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है प्रोफाइल पिक्चर का, जैसा कि आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। अब देखो ध्यान से समझना मेरी बात को, यहाँ पे आपको गलतियां नहीं करनी है क्योंकि सारे लोग यहीं पर कंफ्यूज हो जाते हैं। अब देखो पॉइंट होता है जो मैंने अपना नाम डाला था वो नाम यहाँ मेरा यहाँ पर आ चुका है अमन कुमार, ठीक है, ये आपका नेम हो गया, ठीक है। अब बात आती है यूजर नेम, तो यूजर नेम जैसा कि आप देख सकते हैं ये मेरा ऊपर यूजर नेम आ चुका है। आप जब कुछ भी चाहें आप ये डिटेल्स को चेंज कर सकते हैं, यूजर नेम अपना चेंज कर सकते हैं, कोई वो नहीं है कि ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, हो जाएगा, ठीक है। ये यूजर नेम है। अगर आप अपनी आईडी किसी को बताना चाहते हैं, कोई आपको फॉलो करे या फिर आपकी आईडी देखे, तो आपको ये यूजर नेम बताना पड़ेगा, ये वाला, ठीक है। इसको आपको स्क्रीनशॉट लेके किसी को भेज सकते हैं या फिर बता सकते हैं, ठीक है। अब मेन पॉइंट देखो, ये आपका प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पर शो हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप इसको प्रोफाइल को चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो ध्यान से समझना, देखो यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शंस मिल जाते हैं, ये वाले पोस्ट, फॉलोवर्स और फॉलोइंग। इसका मतलब क्या होता है, जो आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर पोस्ट करोगे वो आपके यहाँ फर्स्ट पे काउंट होगी। जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरी पोस्ट मैं कर चुका हूँ, ठीक है, ये मेरी पोस्ट यहाँ पर आ रही है, ठीक है। अगर आप इसको लाइक करना चाहते हैं तो इस पर डबल बार दबाएंगे तो ये लाइक हो जाएगी, ठीक है। अब देखो जो मेन पॉइंट होता है, जो फॉलोवर्स, ये बीच का ऑप्शन है फॉलोवर्स। फॉलोवर्स क्या होती है ध्यान से समझना। देखो आपके इंस्टाग्राम अकाउंट को जितने लोग आपको फॉलो करेंगे, यानी जो लोग आपकी वीडियोस आपके फोटोज देखना पसंद करेंगे वो आपको फॉलो करेंगे, वो आपको फॉलो करेंगे तो आपकी आईडी पर वो आपके फॉलोवर्स में काउंट होंगे। यानी जो आपकी आईडी से फोटोज वीडियोस देखना पसंद करता है, जो आपको फॉलो करेगा वो यहाँ पर फॉलोवर्स में काउंट होंगे, ठीक है। अब बात आती है फॉलोइंग, ये फॉलोइंग थर्ड वाला, इसका मतलब क्या है पता है आपको? जिन लोगों के आप फोटोज और वीडियोस देखना चाहते हो, जिनको आप फॉलो करोगे तो वो यहाँ पर काउंट होंगे। जैसे कि अभी मैंने बारह लोगों को फॉलो किया है, ठीक है। अब ये नीचे दो लोग आ रहे हैं, इनको भी मैं फॉलो कर देता हूँ, ठीक है। ये नीचे वालों को मैंने इसको फॉलो कर दिया, इसको कर दिया, ठीक है। अब देख सकते हैं आप यहाँ पर चौदह लोग हो चुके हैं। यानी जिन लोगों के आप फोटोज और वीडियोस देखना पसंद करते हैं उनको आप फॉलोइंग करेंगे तो यहाँ पर फॉलोइंग काउंट होगी, ठीक है। अब आप ये समझ गए होंगे। अब देखो जैसे कि अगर आपको अपनी प्रोफाइल एडिट करनी है तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है एडिट प्रोफाइल का, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करके देखो आपके साथ आप यहाँ से सारी डिटेल्स एडिट कर सकते हैं, नेम, यूजर नेम और अपना बायो डाल सकते हैं, कोई लिंक भी दे सकते हैं सोशल मीडिया के, यानी कुछ भी आप आसानी से कर सकते हैं जो भी आप करना चाहें। यहाँ से आप टिक कर देंगे तो ये आपकी डिटेल सेव हो जाएगी, ठीक है, जो भी आप चेंजेस करना चाहते हो, ठीक है। अब मेरी बात को गौर से समझना। देखो अब आपके सामने आता है ये बायो का, आप बायो ऐड कर सकते हैं आपका यहाँ पर आपकी आईडी पर बायो, ठीक है। अब ये सारी तो आपकी प्रोफाइल से हो गई, ठीक है। अब आपको क्या करना है, देखो मेरी बात को गौर से समझना। अब जैसे आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर कुछ फोटोज़ डालना चाहते हो, जैसे मेरा एक फोटो यहाँ पर डल चुका है, ठीक है, और मुझे और फोटोज़ डालने हैं, तो फोटोज़ डालने के लिए आपको यहाँ पे एक प्लस आइकन मिल जाता है। देखो फोटोज डालने के लिए आपको यहाँ पे एक प्लस आइकन मिल जाता है, ये वाला प्लस का आइकन, ठीक है। तो सिंपल वे आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब देखो आपके सामने यहाँ पे पांच ऑप्शंस आ जाएंगे, ध्यान से समझना मेरी बात को। अब आपके सामने देखो यहाँ पे पांच ऑप्शंस आ जाएंगे। अगर देखो आप अपने अकाउंट पर रील्स डालना चाहते हो रील्स डाल सकते हो, पोस्ट कर सकते हो, फोटो स्टोरी लगा सकते हो, लाइव जा सकते हो, स्टोरी हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है। इतने सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं एक प्लस के आइकन में। जैसे आपको फो-, पोस्ट फोटो डालना है, फो-, पोस्ट पे क्लिक करेंगे, आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी, ठीक है। आप जिस फोटो को डालना चाहते हो, जैसे मैं ये इमोजी सेलेक्ट कर लेता हूँ कोई, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे ये सेलेक्ट कर दिया रील वाला आइकन, ठीक है। जो आप पोस्ट करना चाहते हो उसको आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर सही वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देंगे, सही वाले पे। जैसे आप क्लिक करेंगे फिर से आपको इसी पर क्लिक करना है। अब देखो आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा ये पोस्ट का ऑप्शन, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखो आप पीपल को टैग कर सकते हैं, जैसे आपका कोई जान पहचान का उसको आप टैग कर सकते हैं, लोकेशन डाल सकते हैं और म्यूजिक भी ऐड कर सकते हैं गाने के पोस्ट के साथ साथ, ठीक है। और अगर आप चाहें आपको नीचे एडवांस सेटिंग्स मिल जाते हैं, इनको आपको ऐसे ही रहने देना है। ये आप यहाँ से तीन चीज़ ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद यहाँ पे कुछ लिख सकते हैं फोटोज़ के बारे में, ठीक है, शायरी वगैरह कुछ भी। उसके बाद यहाँ पे आपको सही पे एक बार क्लिक कर देना है। इतना कर, सब करने के बाद सही कर देंगे, उसके बाद आपको ओके कर देना। देखो आपके इंस्टाग्राम पर वो फोटो पोस्ट हो जाएगा। देखो जैसा कि आप देख सकते हैं, देखो ये फोटो मेरे इंस्टाग्राम पर डल चुका है, ठीक है। और देखो मेरी बात को गौर से समझना। अब जैसे मैं अपनी प्रोफाइल पर जाता हूँ, ठीक है, प्रोफाइल पर जाने के बाद देखो दो लोग हैं जिन्होंने जो मेरे फॉलोवर्स बने हैं, दो लोग हैं जो मेरी फोटोज और वीडियोस देखना चाहते हैं, जिन्होंने मुझको फॉलो कर लिया है। बीच में दो आने लगा है, दो देख सकते हैं, दो आ रहा है, यानी दो मेरे फॉलोवर्स बन चुके हैं। कौन दो हैं जो लोग मेरी फोटोज और वीडियोस देखना पसंद करते हैं, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर देंगे दो फॉलोवर्स पे। तो देखिए आपके सामने ये इंटरफेस ओपन हो जाएगा। देखिए ये दो लोग हैं जो कि मेरा फोटोज और वीडियोस देखना चाहती हैं, इन्होंने मुझको फॉलो कर लिया है, ठीक है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं कौन लोग हैं जो आपकी फोटोज वीडियोस देख रहे हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप कर सकते हैं। अब देखो पोस्ट के बारे में मैंने आपको बताया था, ये यहाँ पर देखो दो पोस्ट आ चुकी हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। पहले भी एक पोस्ट थी अभी थोड़ी देर पहले, अब यहाँ पर दो पोस्ट हो चुकी है, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको कुछ भी पोस्ट करना है, रील्स या वीडियोस या कुछ भी, तो आप इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके आसानी से पोस्ट कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो आप रील्स भी डाल सकते हैं, फोटोज, स्टोरी, कुछ भी आप डाल सकते हैं जो आप डालना चाहें। रील्स डालनी है तो रील्स पर क्लिक करेंगे, ठीक है। अब देखो एक मेन पॉइंट आता है, देखो मेरी बात को यहाँ पर गौर से समझना। जैसे देखो अगर आपकी फोटोज़ को कोई लाइक करेगा या फिर अगर आपकी फोटोज़ को कोई कमेंट करेगा या फिर अगर आपकी फोटोज़ को कोई शेयर करेगा तो ये आपको पता कैसे चलेगा, ठीक है। मेरी बात को गौर से समझना, ये मेन पॉइंट है। अब देखो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ये वाला, जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर आपके दिल का आइकन बन के आ रहा है, दिल, हार्ट, यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है आपको आइकन, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है हार्ट वाले आइकन पे, ठीक है। जैसे आप क्लिक करेंगे देखो आपकी फोटोज़ को कोई लाइक करेगा, कमेंट करेगा या शेयर करेगा तो आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन शो होगा। ये नोटिफिकेशन होता है जो कि आपके हार्ट में यानी दिल वाले आइकन में आता है, ये जैसा कि आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन, ठीक है। और यहाँ पर ये नोटिफिकेशन आया, देखिए इन्होंने मुझको फॉलो किया है, इन्होंने मुझको फॉलो किया है, यहाँ पर साफ साफ लिख के आ रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं नेम आ रहा है, उसके बाद started following you, started following, यानी इन लोगों ने आपको फॉलो कर लिया या आपके फोटोज वीडियोस देखना पसंद करते हैं, इसलिए इन्होंने आपको फॉलो कर लिया। कोई अगर आपको फॉलो करेगा तो यहाँ पे आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। और अगर कोई आपको लाइक करेगा तो वो भी आपका नोटिफिकेशन यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब देखो मेरी बात को गौर से समझना, आप सारी चीज़ें समझ गए होंगे, ठीक है। अब एक मेन पॉइंट आ रहा है, जैसे कि ज़्यादा लोग इंस्टाग्राम पर टाइम पास करने ही आते हैं और शायद आप भी इंस्टाग्राम पर टाइम पास करने आए हो या फिर आप टाइम पास करना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको नीचे एक एक ऑप्शन मिल जाता है ये वाला रील्स का, जैसा कि आप देख सकते हैं आपको रील्स का आइकन मिल जाता है ये वाला, प्लस के बगल में ये वाला आइकन आपको मिला रील्स का। सिंपल में आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने रील्स ओपन हो जाएंगे, जो कि ज़्यादातर इंस्टाग्राम पर लोग रील्स देखने आते हैं। रील्स देखने के लिए आप इसको स्क्रॉल करेंगे तो आप यहाँ से रील्स देख सकते हैं। और जैसे कोई रील्स आपको पसंद है, जैसे ये मुझे पसंद है, लाइक करनी है तो इस पर आप डबल टैप कर देंगे। डबल टैप कर देंगे तो ये रील्स लाइक हो जाएगी, ठीक है। और आप इसको स्क्रॉल करके रील्स यहाँ पर देख सकते हैं और जिस रील्स को आप लाइक करेंगे वो वैसी रील्स आपको दिखाई जाएंगी। जैसे कि मुझे ये रील्स पसंद है, मुझे ये लाइक करनी है तो इस पर आप डबल टैप कर देंगे तो ये लाइक हो जाएगी, ठीक है। सो दोस्तों इस प्रकार से आप रील्स देख सकते हैं इंस्टाग्राम पर और रील्स देख के अपना टाइम पास कर सकते हैं। जैसे कि वैसे भी आपको पता ही होगा ज़्यादातर लोग इंस्टाग्राम पर टाइम पास करने ही आते हैं और रील्स देखना ही पसंद करते हैं। तो आप रील्स देखना चाहते हैं तो रील्स देख सकते हैं और कोई आपको पसंद आए तो आप ऐसे इसको डबल टैप करके लाइक कर सकते हैं और इस प्रकार से आप भी टाइम पास कर सकते हैं बाकी लोगों की तरह, ठीक है। सो दोस्तों इसी प्रकार से आप अपने इंस्टाग्राम को यूज कर सकते हैं और जैसे यूज करते हैं उसका मैंने पूरा कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में मैंने बता दिया है, ठीक है। सो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके भाई को थोड़ा सपोर्ट कर दें, ठीक है। और अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों आज के लिए इतना ही और दोस्तों अपना ख्याल रखना, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक।